अहां तुका है ठीक है आप लग सभी नीचे बेड़ जाओ इधर भी भाई सब नीचे बेड़ जाओ ठीक है फिया के बाग सुनें विडियो विडियो तो सब आ जाएंगे आपके पास पहें कर्माज भाई जय जोहार जय अदिवासी साथियो आज आप हम सब लोग यहां पर हमारी जो पहेंदों के हत्या हुए हमारी एक मा की हत्या हुए हमारे एक छोटे भाई की हत्या हुए इसलिए हुनको संबल देने आए है और यहां के एस्पी की इसकी उकाद दिखाने आए है को छाग मारने व लोग और उनको नलगके दिया गार और यहाँ का को कुम्ह ले घेए किसका दॉम था जॉम धा है और यहां के विलायकों में तहना चाहता हूँ कि आप उसको दबंग में पोलना वो कुटा था दबंग जो होता है वो लाचारों पे लाचारों पे अत्याचार नहीं करता है वो कुटा का फेडिया था जिसने हमारी बेहन को नाच-नाच क्या भागा आज मैं यहां कि पुलिस विसासर को कहना चाहता हूँ मैं उपड़ इसलिए आया हूँ कि पुलिस वाले मुझे देखे हम कायर कौम के लोग नहीं है जो प्रहंदेदियों के साथ अत्याचार करते हैं हम लड़ागू कौम के लोग है हमारे लगों में डरने वाला खुन नहीं होता है यहां के जो हमारे पुर्देश के मुख्य मंत्री चाती भूला रहे हैं पहियालिशना गुपे ने तेरे बात के पैसे देखे आवा शासन के पैसे था वो अतिकार था उनका मुख्य मंत्री शिवराज सिंगी चोहान आप भंजी बता देऊ पुर्देश की बैकियों को पुर्देश के दोटों को भंजे बता देऊ साथियों यह पुर्देश की पहली ऐसी घटना है एक कब्र से पांच लासे में निकली है एक कब्र से पांच लासे निकली है यह एक छोटी घटना नहीं है और मैं साथियों में कहना चाहता हूँ यह आदिवासी समाच हर समाच के साथ अगर अध्या चार हता उसके साथ खड़ा रहेगा लेकिन आज हमको मजबूरन उस बेटी को आदिवासी इसले कहना पर रहा है कि जो लोग आदिवासों का फाइदा उठाते हैं वो लोग बोलना नहीं चाहते हैं लेकिन हम बनना चाहते हैं हम अमारी बेहनों के लिए न्याई के लिए आए हैं अगर इस बीच छाती आड़ाना परें तो महें कन्मोज की छाती सामने है और दोस्तों साथियों मेरे हुआ साथियों आप सबकों मैं कहना चाहता हूँ यहां का जो मीडिया है बहुत सारा मीडिया हमारे साथ था लेकिन एक अगबार की हमने हिडिन परी दो दिन तक आदिवासी लितारा और तिसरे दिन दलिट लिखने लग गया उसके प्रमाल हमा हमारे पास है मैं उनको कहना चाहता हूँ अरे आपको पेसा चाहिए तो हमको बोलो हम चलना करके आपको फिर साथ लेकिन जो सच चाहिए मिडिया को मोग तंत्र का चोता हिस्ता माना जाता है आपने कौन सी जिम्मेंदारी नी भाई ए कोई बोल रहा प्रेम प्रसंद कोई अरे प्लक कर लाए प्लक कर लाए प्लक कर लाए यहां का तियाई यहां का एस्पी यहां का विधायक सारे लोग मिले हुए अगर हमारी बेहने ने ने condemn way से अगर गयाती जब उसका मोबाईल चालू तो तुम ने उसका मोबाईल ट्रेश क्यों नहीं किया तुमने मोबाईल बच्चा उसको आपने मार दिया मारने के बाद गटे में उनको डाल दिया डालने के बाद यूरिया खाट डाल दिया नमक डाल दिया और यहां का पुलिस प्रसासन कहता है कि हमको 47 दिन बात पता चला मैं उनको कहना चाहता हूँ आपने भी साथ लोगों को गिरफतार किया है मैं इस मंच के मात्यम से कहता हूँ कि साथ लोग नहीं थे वहाँ पे तीस लोग थे दिस्यम के और उन पहनों के साथ बलतकार हाँ और फुलिस की मिली भगत से बलतकार के सबुद्द हटाने के लिए उसको डेड़ महीने तक जमीन में दफनाके रखा ताकि उसका बलतकार का सबुद्द हट जाता हूँ लेकिन मैं कहना चाहता हो हम कानून को पसंद करते हैं ह हम कामुन को मानते हैं, हम सभीधान को मानते हैं, वरना हम उसी खांदान से मोत का बदला मोत भी लेते हाई हमारी को पिरसा मुंटा को पड़ रहें, पंटे मामा को पड़ रहें, उनके विचारों पर चलने दीचिये, अगर वो बन गए तो मामला गणवड हो जाए्व आदिवासी हुआ कमजोर नहीं हैं अदिवासी हुआ डरने वाला नहीं है लडने वाला है साथियों और आप सब को मैं कहना चाहता हूं यह हैं यह यह किसी एक संगतन का नहीं है यह किसी एक वेक्टी का नहीं है, यह सामाजी का अंदोलन है, यह अंदोलन का मुख्य कारे करता है, इसलिए आप सबकों मैं कहिना चाहता हूँ, आज हमारे समाज के लोग पुरे प्रदेश से यहाँ पर आये वे हैं, आप लोग भी सुवर से बेटे होंगे, हम लोग भी पा आज बज़े से निकले वे, चुकि आपके यहां से हम पान सो किले मिटर दूर रहते हैं, रास्टे में हम लोग आए, सब लोगों के साथ आए, और सब का मकसद यह था, कि आदी वास्चिल के साथ जो अन्याय हुआ, जो अत्याचार हुआ, उसका आप हम लोग मुह तोड़ जो आप देंगी उसका, उस अन्याय इत्याचार का, तो सातियों, आप लोग दिन बर से हो, वक्ता सब यहां पर आयों हैं, और मैं आपको कहना चाहता हूँ, कि मद्यप्रदेश में हमारे आदिवासी सेटालिस विदायक है, छे सांसद है, और एक राज्यसमा सांसद है, सम इतनी बड़ी घटा हो गई, लेकिन वो एसी वाले कमरे में सो रहे हैं,